नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। और आज हम लोग बात करेंगे कि जो नया सिलेबस है इकोनॉमिक्स ऑनर्स का CBCS choice based credit system, उसमें सेमेस्टर वन में क्या पढ़ना है इस बार। चूँकि इस बार जो सेमेस्टर वन का हमारे यहाँ जो बैच शुरू हो रहा है वो एक मई से आपको शुरू हो रहा है, ये सुबह में साढ़े सात बजे होगा। और एक्सपेक्टेशन के आधार पर मैं आपको बता दूं कि जो फर्स्ट ईयर कह सकते हैं कि यानी फर्स्ट सेमेस्टर, जो सेमेस्टर वन में जो पढ़ना है आपको इकोनॉमिक्स, वो सबसे पहले पढ़ना है इंट्रोडक्टरी माइक्रो इकोनॉमिक्स। और दूसरा जो पेपर इकोनॉमिक्स का होगा वो होगा मैथमेटिक्स फॉर इकोनॉमिक्स या mathematical method of economics. Mathematical method of economics में डैट मीन्स कि how you have to use the different mathematical tool in economics. और यदि आपने इकोनॉमिक्स ऑनर्स रखा है तो अगर इंटर में अगर आपका साइंस है तो बहुत ही अच्छी बात है, और अगर साइंस आपका नहीं है, बैकग्राउंड मैथमेटिक्स नहीं है, तो थोड़ा सा मैथमेटिक्स पढ़ लीजिए, बहुत डिटेल नहीं, लेकिन कम से कम थोड़ा सा जो आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है और थोड़ा सा अलजेब्रा है और थोड़ा सा आपका कैलकुलस का पार्ट है, मैं अभी उसको जिक्र भी करूँगा कि यदि बीए में इकोनॉमिक्स रखने का सोचे हैं तो आप किस तरीके से तैयारी करें, और इस तरीके से आप तैयारी करें शुरू से कि आपको दोबारा फिर कमीशन में बैठते हैं तैयारी ना करना पड़े। इस बार का जो नए सिलेबस है, जो फोर ईयर का आपका सिलेबस होगा, मैं बता दूं, इस बार जो बीए इकोनॉमिक्स का जो सिलेबस है वो फोर ईयर का होगा। यानी इस साल जो एडमिशन लेते हैं अगले चार साल में आपको जो बीए का कोर्स पूरा होगा, जो बीए इन रिसर्च का डिग्री आपको मिलेगा। क्लियर है? लेकिन सिक्स मंथ के बाद भी छोड़ देते हैं तो आपको बीए सर्टिफिकेट, फिर बीए डिप्लोमा, इस तरह से डिग्री आपको मिलेगा। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत इस कोर्स को शुरू किया जा रहा है। तो आपको बता दें कि क्या पढ़ना है, तो जैसे मैं बता दूं क्या पढ़ना है मैं कि आपको जो इंट्रोडक्टरी माइक्रो इकोनॉमिक्स है, और अगर इंटर में अगर आपका इकोनॉमिक्स नहीं रहा है, नाइन टेंथ में इकोनॉमिक्स नहीं रहा है, तो हम आपको सलाह देंगे अगर आपकी अंग्रेजी ठीक है तो आई सी ए सी की जो बुक आती है आ, जो एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का, उस किताब को पढ़ें। और अगर हिंदी मीडियम में अगर आप विद्यार्थी हैं तो होरी एंड जैन का या फिर दीपा श्री का जो बुक्स आती हैं, बेसिक बुक्स आपको आप पढ़ लीजिए। और एन सी ई आर टी का तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको डाउनलोड कर सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं। ये बेसिक किताब के लिए आपको बातें हैं। लेकिन चूंकि अगर आपने ऑनर्स रखा है तो एच आर वेरियन और केस एंड फेयर और कुत्सियानी, ये तीन बुक्स रखिए आप अपने पास, चूँकि ये आपको first year, second year, third year सब में काम आपको देगा, और अल्टीमेटली जब आपको मास्टर तक भी ये सारी बुक्स काम देगी जो मैं आपको बताया हूँ। क्लियर है? लेकिन बेसिक टूल अगर आपको आएगा तभी आपको इस चीज़ें समझ में आएगी। तो यदि आपने इकोनॉमिक्स रखा है तो इन सारी बातों को आपको ध्यान में रखना होगा। और मैथमेटिक्स में कुछ बच्चों को क्वेश्चंस था कि सर मैथमेटिक्स में हम क्या पढ़ना शुरू करें। मैथमेटिक्स में आपको बता दें सबसे पहले फंक्शन, जो कि कैलकुलस का पार्ट है, फंक्शन पढ़ लीजिए। और फंक्शन के अंदर आपका लिमिट है, कंटिन्यूटी है, फिर differentiation one variable, differentiation two variable, differentiation three variable, और मतलब कि जिसको हम लोग पार्शियल डिफरेंशिएशन कहते हैं, और सभी का मैक्सिमा मिनिमा, ये सारी बातें आप पढ़ लीजिए, फिर तो यहाँ पढ़ाया ही जाएगा। दूसरा में अलजेब्रा में आपका जो है मैट्रिक्सेज एंड डिटर्मिनेंट्स का जो बेसिक कंसेप्ट आप सीख लीजिए, फिर उसको भी यहाँ पढ़ाया जाएगा, उसके इकोनॉमिक्स में क्या एप्लीकेशन से वो भी आपको सिखाया जाएगा। उसके बाद तीसरा एस्पेक्ट है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में जो पहला चैप्टर आपका है इंटर के बुक से, उसको आप पढ़ लीजिए। बाकी सारी बातें यहाँ से आपको सिखाई जाती है। और अगर मैथमेटिक्स बहुत वीक है तो आप नाइन्थ और टेंथ का किताब उठाइए आईसीएसई बोर्ड का, जो मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान रखिए, क्योंकि उस किताब में आपको जो है सारा कुछ के लॉगरिथम का वगैरह की कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, सर्ट्स वगैरह जिसको करणीय घातांक कहते हैं, ये सारी बेसिक चीज़ें हैं जिसका इकोनॉमिक्स से बहुत ही ज़बरदस्त उपयोग है। और अगर आपको इकोनॉमिक्स सीखना है तो मैथमेटिकल टूल की जानकारी आपको होनी चाहिए। जानकारी नहीं है तो सिखाएंगे, लेकिन अगर जब तक समय आपके पास है तब आप उसको पढ़िए। और हम जो बैच शुरू कर रहे हैं एक तारीख से, उसमें दो चीज़ शुरू होगा साथ साथ। बैच का टाइमिंग साढ़े सात बजे है और साढ़े आठ बजे है, मतलब दो घंटे का क्लास अभी आपको चलेगा। वन आवर माइक्रो इकोनॉमिक्स और one hour mathematical method of economics, दोनों क्लासेस साथ साथ आपको चलेगा। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे और अगले चार सालों तक हम लोग इसको अच्छे तरीके से करने का प्रयास करेंगे। यदि आगे भी अच्छे विश्वविद्यालय में जाना है तो आपको इस तरीके से इकोनॉमिक्स की तैयारी करना है। कुछ और भी था कि हम इकोनॉमिक्स में सिर्फ सिर्फ मैथमेटिकली पढ़ना है, थ्योरी पढ़ना है कि नहीं, तो मैं उसको बता दूं कि माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है आपका कोर माइक्रो कोर इकोनॉमिक्स है। बाकी अप्लाइड इकोनॉमिक्स जैसे इंडियन इकोनॉमिक्स है, पब्लिक फाइनेंस है, इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स है, डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स है, इन सभी चीज़ों को भी आपको पढ़ाया जाना है। ये सभी आपको हम पढ़ाएंगे और फिर आप जहाँ विश्वविद्यालय में कॉलेज में एडमिशन लेंगे वहाँ भी आपको पढ़ाए जाएंगे। लेकिन माइक्रो, मैक्रो, मैथमेटिक्स और स्टैटिक, ये चार चीज़ को आप अच्छे तरीके से अगर पढ़ते हैं तो बाकी जो डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स है, डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स दैट मीन्स कि उसमें थ्योरेटिकल पार्ट भी है और मैथमेटिकल पार्ट भी उसका है। दैट मीन्स कि जो आप मैथमेटिक्स सीखते हैं और ख़ासकर पहले मैथमेटिक्स और उस मैथमेटिक्स का यूज माइक्रो मैक्रो में, और फिर उसका बाद हम लोग डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं तो चीज़ें हमें ज़्यादा क्लियरिटी हो पाती है। जैसे कि पढ़िएगा Harrod model, Domar model, Solow model, endogenous growth model, बहुत सारे इस तरह के मॉडल हैं जिसके हर मॉडल में, हर इकोनॉमिक ग्रोथ मॉडल में आपको जो मैथमेटिकल टूल का उपयोग है। तो इस तरीके से यदि आप सिस्टमेटिकली पढ़ते हैं तो आपके इकोनॉमिक्स का बेसिक पार्ट पूरा ठीक हो जाएगा। और बेसिक पार्ट ठीक हो जाएगा दैट मीन कि बेसिक लोगों का बहुत वीक होता है। और जब आप पटना आते हैं तो आपको बेसिक ठीक करने में ही छः महीना समय लग जाता है, कभी-कभी साल भर लग जाता है। इसलिए बेसिक बातें खुद से पढ़ें तो अच्छी अच्छी किताबों को पढ़ने का मौका मिलेगा। नहीं तो फिर अगर आप बेसिक बहुत वीक हैं तो दैट हम तो पढ़ाएंगे, वक्त लगेगा। उसके लिए वैसे मैंने क्या किया कि एक बेसिक इकोनॉमिक्स का अलग से ग्रुप बना दिया, जिससे पहले से वीडियो लेक्चर्स है वो भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपको दे रहा हूँ, ताकि उसको आप घर से पढ़ के आएँ, ताकि यहाँ पे आपको ज़्यादा क्लियरिटी समझ में आपको आए। इस तरीके से यदि आप इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं तो नो डाउट इकोनॉमिक्स विषय सबसे आपको आसान लगना लगेगा। धन्यवाद।